हेलो व्यूअर्स, zaika India ka YouTube channel पर आपका स्वागत है। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं रांदेर स्टाइल haleem soup की रेसिपी। तो चलिए शुरू करते हैं। डेली और वीकेंड स्पेशल रेसिपीज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। randeri haleem soup बनाने के लिए हमें उसी गेहूं का इस्तेमाल करना होता है जिसका इस्तेमाल करके हम खिचड़ा बनाते हैं, यानी कि हमें कुटे हुए गेहूं लेने होते हैं जिसका छिलका उतरा हुआ होता है। तो यहाँ पर हमने 250 ग्राम जितने खिचड़े वाले गेहूं लिए और इसे 2 से 3 बार पानी से अच्छी तरह धोने के बाद हमने पूरी रात के लिए भिगो दिया था। फिर हमने इसे बॉईल कर लिया। तो इसे बॉईल करते वक्त हमने इसमें 3 ग्लास पानी और 1 टीस्पून सौंफ ऐड की और प्रेशर कुकर को लिड से कवर करके हाई फ्लेम पर एक प्रेशर आने के बाद गैस की फ्लेम को लो करके लो फ्लेम पर हमने इसे 10 मिनट के लिए और बॉईल कर लिया और हमने इनको रूम टेम्परेचर पर अच्छे से ठंडा कर लिया है। अब इसे मिक्सी जार में पीस लेंगे। साथ ही में हमने पेस्ट बनाने के लिए 10 छोटी हरी मिर्च ली है और इस साइज़ के हमने 2 अदरक के टुकड़े लिए हैं जिनको हमने छील लिया है और 2 लहसुन के गांठिए लिए हैं, इनको भी हम छील लेंगे और इन सारी चीज़ों का हमें मिक्सी जार में फ़ाइन पेस्ट बना लेना है। अब हमने प्रेशर कुकर में 5 टेबलस्पून तेल अच्छे से गर्म कर लिया। इस तेल में हम कुछ खड़े मसाले ऐड करेंगे, जैसे कि एक तेज़पत्ता, 1 टीस्पून जीरा, 20 काली मिर्च, 5 लौंग, 1 फूल चक्री और दालचीनी। इन खड़े मसालों को हम तेल में कुछ देर तक अच्छे से सोटे कर लेंगे। खड़े मसालों को कुछ सेकंड तक तेल में सोटे करने के बाद हम इसमें ऐड कर देंगे 3 मीडियम साइज़ की कटी हुई प्याज। और प्याज को हमें तेल में तब तक फ्राई करना है जब तक ये थोड़ी सॉफ्ट ना हो जाए। तो इस तरह से प्याज जब सॉफ्ट होने लगे और इसका कलर थोड़ा-थोड़ा चेंज होने लगे तब तक हमें इसे फ्राई कर लेना है। और अब हम इसमें ऐड कर देंगे 500 ग्राम मटन। तो haleem बनाने के लिए हमने नली और हड्डी वाले गोश्त का इस्तेमाल किया है। अब हम तेल में मटन की अच्छे से भुनाई कर लेंगे। देखिए, haleem में हड्डियों वाला गोश्त इस्तेमाल करेंगे तो बहुत ही अच्छा haleem बनेगा। हाई फ्लेम पर हमने मटन की तेल में 2 से 3 मिनट तक अच्छे से भुनाई कर ली। अब हम इसमें 1 टीस्पून नमक ऐड करेंगे। साथ ही में ऐड कर देंगे 2 ग्लास पानी।
प्रेशर कुकर को लीड से कवर करके हाई फ्लेम पर एक प्रेशर आने के बाद लो फ्लेम पर हम इसे 20 मिनट के लिए बॉईल करेंगे। एक प्रेशर आने तक हाई फ्लेम पर और लो फ्लेम पर 20 मिनट तक अच्छे से बॉईल करने के बाद हमने गैस की फ्लेम को ऑफ़ करके इसके प्रेशर को खुद से रिलीज़ होने दिया और इसकी लीड को खोल लिया। अब हम गैस की फ्लेम को फिर से ऑन कर देंगे और इसमें ऐड कर देंगे हमारा तैयार किया हुआ अदरक, लहसुन और छोटी हरी मिर्च का पेस्ट। साथ ही में इसमें ऐड कर देंगे सूखे मसाले, जैसे कि डेढ़ टीस्पून धनिया पाउडर, एक टीस्पून लाल मिर्च पाउडर और एक टीस्पून हल्दी पाउडर। सारे मसालों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और मसालों का कच्चापन दूर होने तक हमें इसे लो फ्लेम पर भून लेना है। तो मसालों की भुनाई अच्छे से हो जाए इसलिए हम इसमें पाँच से छः टेबल स्पून पानी ऐड कर देंगे। तो इस तरह से हमने लो फ्लेम पर मसालों की मटन के साथ 10 से 12 मिनट तक अच्छे से भुनाई कर ली। आप देख सकते हैं कि इसका सारा पानी सूख चुका है और इसका तेल सरफेस पर आने लगा है। अब हमने जो गेहूं बॉईल करके रखे हुए थे, जिसको रूम टेम्परेचर पर अच्छी तरह ठंडा करने के बाद हमने मिक्सी जार में अच्छे से पीस लिया, उसे इस स्टेज पर ऐड कर देंगे। क्योंकि ये haleem सूप है तो इसमें पानी थोड़ा ज़्यादा ऐड करेंगे, इसलिए हमने इसमें दो लीटर पानी ऐड कर दिया। अब हमें गेहूं को, पानी को और मटन को चम्मच की मदद से अच्छे से मिक्स कर लेना है। साथ ही में हम इसमें ऐड कर देंगे दो टीस्पून नमक। देखिए, नमक ध्यान से ऐड करेंगे क्योंकि हमने मटन में ऑलरेडी नमक ऐड किया हुआ है। नमक की क्वांटिटी आप अपने स्वाद के अनुसार कम ज़्यादा भी कर सकते हैं इस स्टेज पर। मिक्स कर लेंगे और हाई फ्लेम पर इसमें उबाल आने देंगे। हाई फ्लेम पर एक उबाल आने के बाद गैस की फ्लेम को लो कर देंगे और लो फ्लेम पर हम इसे 15 से 20 मिनट के लिए पकाएंगे। और बीच-बीच में इस तरह से हम चम्मच को बर्तन के तले पर लगाते हुए इसे चेक करते रहेंगे। लो फ्लेम पर 15 मिनट तक पकाने के बाद अब हम गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे और इसमें एक टीस्पून चाट मसाला ऐड करके अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए, haleem की सूप की कंसिस्टेंसी को हमें कुछ इस तरह रखना है। अब हम इसे गार्निश करेंगे बारीक कटे हुए हरे धनिए से और बारीक कटे हुए पुदीने से। साथ ही में गार्निशिंग के लिए हम इसमें ऐड कर देंगे फ्राई की हुई प्याज।
और जो हमारा रांदेरी स्टाइल haleem सूप है वो सर्व करने के लिए बिल्कुल तैयार है। आपको हमारी सूरत के randeri haleem soup की रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक, शेयर और कमेंट करें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाएं। फिर मिलेंगे zaika India ka यूट्यूब चैनल पर एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।